हेलो फ्रेंड्स तो आज हम आए थे durga puja pandal घूमने और हम बाइक से थे। ये रहा मेरा भाई और मेरे जस्ट पीछे मेरे मम्मी पापा थे, वो भी बाइक से थे क्योंकि हमारे यहाँ काफ़ी दूर दूर पंडाल रहते हैं तो बाइक से थोड़ा इजी रहता है जाना। आइए आपको डेकोरेशन दिखाती हूँ। ये देखो हमारे यहाँ का डेकोरेशन। मतलब durga puja के टाइम ये इतना अच्छा डेकोरेशन करते हैं मतलब सारे पूरे शहर को एकदम दुल्हन की जैसा सजा देते हैं। और आप भीड़ भी देख सकते हो, इतनी भीड़ होती है यहाँ पे मतलब इतने दूर दूर से लोग आते हैं पंडाल देखने। और फिर आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको डेकोरेशन, फिर आप बताओ कैसा लगा। और ये देखो, ये ग्यारह बज रहा बज रहा था रात का, और भीड़ देखो आप कितनी है। और ये रहा मेरा भाई, आगे चलते हैं। और ये जो सिवान के लोग होंगे वो बता सकते हैं ये कौन सा एरिया है, प्लीज कमेंट करो और बताओ। और ये देखो मेरी मम्मी, और ये सिवान का फेमस जगह है, ये है बस स्टैंड का पंडाल। और यहाँ पे थीम था प्रेम मंदिर। आइए इसका अंदर का टूर कराते हैं आपको। मतलब ये हर साल इतना अच्छा पंडाल बनाते हैं, हर साल अलग थीम रहती है इनकी। इस बार तो प्रेम मंदिर था। और ये लड़की को देखो मुझे कैसे घूर रही है, तो मैं इसका वीडियो बना रही हूँ। और ये देखो अंदर, वाओ कितना अच्छा डेकोरेशन किया है, मतलब ऐसा लग रहा है डायरेक्ट कोलकाता पहुंच गई हूँ। ये देखो मतलब बहुत अच्छा ही था सीन, आप देख सकते हो। यहाँ चंद्रयान भी दिख रहा है आपको, और नीचे इसमें दिखा रहा है स्वच्छता अभियान भी दिखाया हुआ है। वो काफी अच्छा पंडाल था, बेस्ट। सिवान का नंबर वन पंडाल वैसे इसे ही कहते हैं, बस स्टैंड का। और ये भीड़ देखो, ये रात के बारह बज रहे थे तब की भीड़ है, बट ना ये लास्ट डे था इसलिए कम आपको दिख रही है बारह बजे के टाइम, नहीं तो अष्टमी नवमी के दिन यहाँ इतनी भीड़ होती, इतनी भीड़ होती है, मतलब बाहर तक लाइन लगानी पड़ती है। और आप देख सकते हो ये मेरे मम्मी पापा है यहाँ पे, और ये बाहर से आप देखो कितना प्यारा लग रहा है। और फिर हम यहाँ से वापस जा रहे थे मूर्ति नंबर एक के पास, तो अभी वहां जाने में टाइम है, तो आप हमारा शहर देख लो। ये रहा हमारा सुंदर सा शहर, साफ सुथरा सा। और वैसे मैं ना सा-, पूरे एरिया घूमी थी, अ, हॉस्पिटल रोड साइड भी काफी अच्छे अच्छे पंडाल बने थे। एक केदारनाथ पे थीम था और एक हमारा अक्षरधाम था, बट वहाँ का वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि काफी भीड़ थी वहाँ पे। और durga puja के टाइम तो पूछो ही मत, बहुत भीड़ रहती है। और हम आ गए आखड़ा नंबर एक के पास, यहाँ का डेकोरेशन देखो। और आगे भी दिखाते हैं आपको और भी अच्छा अच्छा डेकोरेशन। और ये हम आ गए आखड़ा नंबर आठ के पास। एक्चुअली मैं मूर्ति नंबर एक का वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि काफ़ी भीड़ थी वहाँ पे, इस वजह से। और ये डेकोरेशन, अब यहाँ आगे माँ बैठी हैं, ये आखड़ा नंबर आठ का है।
जय माता दी। और अब हम जा रहे थे महाकाली का दर्शन करने, क्योंकि हमारे यहाँ एक ही महाकाली रखाती हैं, जो सब लोग इतने दूर दूर से आते हैं महाकाली का दर्शन करने। तो हम चल रहे हैं आगे, और आगे बीच में एक मूर्ति मिली थी, जय माता दी। फिर हम पहुँच गए बस महाकाली के पास। आइए आपको दिखाते हैं हमारी महाकाली। सबसे बड़ी महाकाली रखाती है यहाँ पे। ये देखो। जय माता दी, जय महाकाली। पहले मैं छोटी थी तो डर भी जाती थी, बट अब नहीं लगता। फिर हम यहाँ से वापस जा रहे हैं और हम यहाँ से वापस अपने मोहल्ले में जा रहे हैं, वहाँ का दर्शन कराती हूँ आपको। और ये मेरी मम्मी चल रही थी। मैं आवाज़ नहीं रिकॉर्ड कर पाई क्योंकि काफ़ी आवाज़ थे वहाँ पे मतलब काफ़ी साउंड था। और ये रही हमारे मोहल्ले की दुर्गा जी। ये है अखाड़ा नंबर चौदह। जय माता दी। ये अपने मोहल्ले के थे, थोड़ा लास्ट में आते हैं। और ये देखो हमारे यहाँ गुफा ये बना था वैष्णो देवी का, ये आपको इसका टूर कराते हैं। हमारे मोहल्ले का था तो थोड़ा सा सारी जगह से होके आते हैं, तब तक यहाँ की भीड़ कम हो जाती है क्योंकि काफ़ी लाइन लगा रहता है गुफे, गुफा की वजह से। और ये देखो हम चलते चलते आ गए बाण गंगा। यहाँ बाण गंगा बनी हुई थी। और ये रहा चरण पादुका। यहाँ का दर्शन कीजिए। और गुफा में हम आगे बढ़ते जा रहे, बढ़ते जा रहे और आगे जाके हमें दर्शन होता है अर्ध कुमारी ये रहा अर्ध कुमारी जय माता दी। और इससे आगे हम जाएँगे माता के भवन। और ये जो कितना अंधेरा था, फिर भी हम चलेंगे। अगर आप कभी आओ सिवान durga puja के टाइम तो यहाँ ज़रूर आना, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत अच्छा गुफा बनता है, काफ़ी लंबा। ये हमारे मोहल्ले के कुछ लड़के। ये देखो वैष्णो देवी माता, जय माता दी। फिर हम यहाँ से ऊपर जा रहे हैं और आगे जाके भी आपको दर्शन कराते हैं इस गुफा का। और थोड़ी भीड़ थी यहाँ पे, थोड़ी बहुत मतलब थोड़े बहुत लोग थे। उसके बाद हम आ गए यहाँ पे भैरव बाबा के पास। फिर ये रहा बस ख़त्म यहाँ पे वीडियो। बाय।